Hello everyone and welcome back to ICT channel. तो आज इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं फिफ्टी थर्ड डे का सेशन और आज हम फिफ्टी थर्ड डे में कुछ नए सेंटेंसेस सीखेंगे जो कि रेडियो, टीवी और पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड है। यानी इन सब जगहों पे या इन सब चीज़ों के बारे में बातें होती हैं तो कैसे कैसे सेंटेंसेस हम बनाते हैं। तो चैनल पे आगे बढ़े उससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सब्सक्राइब कर दिया है तो बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें जिससे चैनल पे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो पहला सेंटेंस है, मैंने रंगीन टेलीविजन खरीदा। I have bought a colour television. तो रंगीन टेलीविजन यानी कलर्ड टेलीविजन, और मैंने खरीदा यानी मैंने खरीद लिया है ऑलरेडी, इसलिए हमने यूज किया I have bought. Bought यानी हम मैंने खरीद लिया। नेक्स्ट है, आपका टीवी चल रहा है। Your TV is on. TV is on यानी चल रहा है और टीवी इज ऑफ यानी बंद है। मेरा रेडियो बंद है। My radio is off. समाचार सभी स्टेशनों से एक साथ प्रसारित होते हैं। News bulletin is broadcast simultaneously from all radio station. यानी जो न्यूज है वो साइमल्टेनियसली का मतलब होता है कि सारे एक साथ होते हैं, मतलब एक के बाद एक नहीं होते हैं, सारे एक साथ ही होते हैं। इसको बोला जाता है साइमल्टेनियस। मैं टीवी देखने का बड़ा शौकीन हूँ। I am very fond of watching TV. तो फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है शौकीन होना। तो यहाँ पे शौकीन के लिए जो वर्ड यूज किया गया है वो है फॉन्ड ऑफ। नेक्स्ट है सेंटेंस, अब चैनल जी लगा दो। तो यहाँ पे जो जी है वो चैनल का नाम है। Now switch on to channel Z. तो यहाँ पे हम switch on to channel Z भी बोल सकते हैं या फिर हम tune in to channel Z भी बोल सकते हैं, दोनों ही सही है। डाकिया चिट्ठियां छांट रहा है। छांट रहा है यानी कि उसको सॉर्ट आउट कर रहा है कि कहाँ कहाँ पिन कोड के हिसाब से या दूसरे एड्रेसों के हिसाब से वो छांट रहा है। The postman is sorting out the letters. तो यहाँ पे सॉर्टिंग का मतलब होता है छांटना। अगली डाक साढ़े चार बजे निकलेगी। The next clearance is due at four thirty P M. तो यहाँ पे क्लियरेंस का मतलब हो गया कि जो डाक, जो अगला बैच जाएगा डाक का, वो हो गया यहाँ पे क्लियरेंस। डाक दिन में दो समय बंटती है। The mail is delivered twice a day. यानी डाकिया जब जाता है तो वो दो बार डाक बांटने जाता है, तो दो बार बंटती है यानी ट्वाइस अ डे बंटती है। मैंने पचास रुपए मनी ऑर्डर द्वारा भेजे। I sent rupees fifty by money order. Registered packet पर पूरे टिकट नहीं है। The registered packet needs more stamps. अब पूरे टिकट नहीं है, इसका मतलब इसमें और भी टिकट लगने की जरूरत है, तो इसलिए हमने इसे कह दिया the registered packet needs more stamps, यानी और स्टैम्प की जरूरत है। कृपया मनी ऑर्डर की रसीद भेजना। Please acknowledge the money order. तो यहाँ पे जब हम वर्ड ये वाला यूज करते हैं नॉलेज। तो एक्नॉलेज का मतलब होता है कि हमने जो काम किया उसको नोट डाउन करवाना, यानी उसका एक्नॉलेजमेंट देना, यानी ये बताना कि हाँ इसने ये काम कर दिया है। तो यहाँ पे रसीद भेजना के लिए हमने यूज किया है एक्नॉलेज करना। नेक्स्ट है, टेलीविजन का हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। The television plays an important role in our daily life. मेरा रेडियो बड़ी साफ आवाज पकड़ता है। My radio has a very clear reception या has a very sharp reception. तो यहाँ पे जो रिसेप्शन है इसका मतलब होता है कि जैसे एंटीना से या सैटेलाइट से जो वो रिसीवर पकड़ता है उसको बोलते हैं रिसेप्शन। क्या तुमने पार्सल का वजन कर लिया? Have you weighed the parcel. तो यहाँ वजन करने को बोलते हैं वे करना। जब हम वेट बोलते हैं तो वेट का मतलब हो गया कि वजन कितना है, ये हो गया नाउन। लेकिन वे हम कर रहे हैं तो ये वर्ब है, यानी यहाँ पे क्रिया है ये। नेक्स्ट है, मुझे डाक खाने के कुछ लिफाफे तथा इनलैंड शीट्स खरीदने हैं। I have to buy some envelopes and inland sheets from the post office. Next है, इस चैनल में गड़बड़ी है। This channel is disturbed. तो गड़बड़ी है यानी कि डिस्टर्ब्ड है। तुमने इसे ठीक से ट्यून नहीं किया है। You haven't tuned it properly. तो अब चैनल में गड़बड़ी है, क्यों गड़बड़ी है? क्योंकि तुमने इसे ठीक से ट्यून नहीं किया है। यानी आपने देखा होगा पुराना रेडियो, उसको ठीक से ट्यून करना पड़ता है। हमारे फोन्स में भी जो रेडियो होता है उसमें हमें सही से चैनल की जो फ्रीक्वेंसी है उसके हिसाब से हमें चैनल सेट करना होता है, तो उसको बोलते हैं ट्यून करना। तो यहाँ पे ट्यून ठीक से नहीं किया है तो you have not tuned it properly. डाक विभाग के कर्मचारी हड़ताल पर है। The workers in the postal department are on a strike. तो डाक विभाग यानी पोस्टल डिपार्टमेंट, डाक के लिए पोस्ट और विभाग के लिए डिपार्टमेंट। इस पत्र पर कितनी की टिकट लगेगी? What will the stamp on this letter cost? याद रखें, here's a good government after decades. आज के दशकों के बाद अच्छी सरकार बनी है में गवर्न क्रिया में मेंट लगाने से गवर्नमेंट बनी है। इस प्रकार कुछ अन्य संज्ञाएं निम्नलिखित है। यानी गवर्न जो है उसमें हमने मेंट लगा दिया, यानी गवर्न में जब मेंट जुड़ गया तो हमें नया वर्ड मिल गया गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट क्या है? गवर्नमेंट है वो क्रिया, वो संज्ञा है, यानी कि गवर्नमेंट नाउन है। और जो गवर्न है वो क्या है? वो क्रिया है, यानी कि वर्ब है। तो ऐसे वर्ब में जब हम वर्ड लगाते हैं, जैसे कि मेंट लगा देते हैं, तो हमें जो न्यू वर्ड मिलता है वो हमें नाउन मिलता है। वैसे ही कुछ नए वर्ड्स हैं। एग्री में हमने मेंट लगाया तो एग्रीमेंट मिल गया, एग्री यहाँ पे वर्ब है। अमेज में अमेजमेंट मिल गया, अमेंड से अमेंडमेंट, आर्ग्यू से आर्ग्यूमेंट, एम्प्लॉय से एम्प्लॉयमेंट, एक्साइट से एक्साइटमेंट और सेटल से settlement. He is a civil servant, वह एक अधिकारी है। इस वाक्य में सर्वेंट संज्ञा है। अंत में ए एन टी वाली कुछ और संज्ञाएं हैं जैसे अकाउंटेंट, एप्लीकेंट। तो जैसे यहाँ पे हमने देखा कि हमने जब एम ई एन टी लगाया तो हमें नए वर्ड्स मिले जो कि नाउन थे। वैसे ही यहाँ पे कुछ और वर्ड्स है जिसमें हम एम ई एन टी की जगह जब हम एंट लगाते हैं तो भी हमें नए वर्ड्स मिलते हैं जो कि नाउन होते हैं। जैसे अकाउंटेंट में जो वर्ड है अकाउंट अकाउंट जो है वो वर्ड है। इसमें हमने जब एंड लगा दिया अकाउंट प्लस एंड तो हमें वर्ड मिल गया अकाउंटेंट और अकाउंटेंट जो वर्ड है वो एक नाउन है, यानी संज्ञा है। तो वैसे ही और भी वर्ड्स है जिसमें ए एन टी लगा के हमें नए वर्ड्स मिलेंगे। कंसोनेंट डिफेंडेंट मर्चेंट आदि। ऊपर दिए गए शब्दों में सर्वेंट डिफेंडेंट तथा अकाउंटेंट जैसे शब्द क्रमशः सर्व डिफेंड तथा अकाउंट में ए एन टी यानी एंड तथा अप्लाई में सी ए एन टी कैंट लगाने से बने हैं। पर कुछ शब्द जैसे मर्चेंट और कॉन्सोनेंट अलग हैं, किसी दूसरे शब्द में जोड़ने से नहीं बने हैं। इसी तरह इंपॉर्टेंट के अंत में ए एन टी है, पर यह संज्ञा नहीं, विशेषण है। तो कुछ एक्सेप्शंस हर जगह होते हैं तो ऐसे भी वर्ड्स में कुछ एक्सेप्शंस हैं, जैसे कि इंपॉर्टेंट है इंपॉर्टेंट भी एंट लगा के बनता है, लेकिन यह संज्ञा नहीं है, ये विशेषण यानी कि एडजेक्टिव तो इसी के साथ हमारा आज का ये सेशन खत्म होता है। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने सारे फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलूँगी आपको अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and have a nice day.